हें गाईज, वेलकुम वेक्ट में चैनल, सुब्से पहले तो वीडियो को लाइक करते हैं, आज हम आपको ये बहुत ही व्यूटिफुल सा पर्स बनाना बताएंगे, तो हमने दो-तिन ड्रेस बनाई है, उसके मैचिंग का ये पर्स बनाया, बहुत प्यारा लगता है, दोनों एक बटन लगाया है, और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हमने चैन बनाई है, तो चैन में हमने मोती डाले है, अगर आपके पास मोती नहीं है, तो कोई बात नहीं है, आप सिंपल थी चैन बनाके और जॉइन कर लें, अगर वीडियो में हम आपको बता देंगे, तो इस बनाई है, आपने नहीं देखें, तो लिंक हम डिस्क्रिप्शन बोक्स और कमेंट बोक्स में दे देंगे, बहात प्यारी सी फ्रॉग है, इसके मेचिंग का भी आप बना सकते हैं, हमने या पर बाइट कलर फ्रॉग में उपर लगाया है, तो वाइट कलर का पर्स अगर हम अब बहुत ही अच्छा लगएगा, मेचिंग का बना के, किसी को गिफ्ट कर सकते हैं, हमने कूरती बनाई है, तो इसके साथ भी पर्स अराम ते चल जाएगा, तो अब अपने कौर्डिंग कलर चूज करके, और किसी भी ड्रेस के साथ बना सकते हैं, ट्रेस का मेचिंग का बना सकते हैं और किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं तो चलिए भी स्टार्ट करते हैं तो इसमें सिर्फ 20 या 25 ग्राम उन लगेगी मैंने पहले ही पता दिया है 11 नंबर के क्रोशे होके अभी आप इतनी उन देख रहे हैं इससे थोड़ी और ज्यादा लगेगी और आपका पूर चार चैन बनाने के बाद यह फास्ट वाली चैन में इसको जोईन करेंगे जोईन करने के बाद यहाँ पर हम चैन बनाएंगे एक दो दो चैन बनाके सिम इसी जगे डाल कर हम डबल क्रोशे बनाएंगे तो एक डबल क्रोशे हमने बनाया बापस इसी जगे डाल के दो हो गई तो दो करके जो फंदे निकाले जाते हैं उसको डबल क्रोसिया कहते हैं दिखें दो निकाले पहले फिर दो निकाले फिर इसमें बल लेकर डाला और फिर दो निकाले पहले फिर दो निकाले इसको डबल क्रोसिया कहते हैं तो इसके अंदम टोटल बारा वर डबल क् तो एक चेन के अंदा दो हो गई हमारी और चैन को हम काउंट कर रहे हैं ठीक है दूसरे बाले में डालके बनाएंगे दीके दिन क्रोश्य हो गई अब तीन चेन लेकर बापस इसी जगे डालके इसमें जोइन करेंगे इस तरीके से तो ये चार डबल क्रोसे होगी हमारे पास अब इसके पास वाली चैन में डालके इसको इस तरीके से सिलिप इस्टिच बनाके तीन चैन बनाएंगे हम एक, दो और एक तीन ठीक है चैन को काउंट कर लिया तो एक हो गए हमारे पास डबल क्रोसे है बापस इसी जगह डालके बनाएंगे तो देखे दो हो गई अब इसके पास वाली चैन में एक बनाएंगे तो तीन हो जाएंगे हमारे पास कुछ मारे तेंग कि वे स्टर्ड करेंगे तो चार हमाई भी हम इस तरीके नहीं करेंगे ता मैं लेकर हमेरे नत कि आपका एस यह जेगा भी ला orange कि具ब coronavirus अगिए हमारे पास हो गई है इसके पास वाले चेन में बनाएंगे हम, तो तीन हो जाएंगी, और तीन होने के बाद फिर तीन चेन लेके सेम इसी जगे डालके सिल्पी स्टेच कर देंगे, तो हमने बारा चेन बनाई थी, तो हमारे पास छे बारे पेटल्स दिखेंगे आपको, तो हम आपको दिखाते हैं यहां पर आपको दिखा दे, दिखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे बारह चेन बनाइती thinkee इसलिए हमारे पास छे पेतल है हमने दुद। धागे दिखते हैं एक धागे में ही बनाये हैं सारे पेतल और यह दागा जो आपको दिखेगा जो 2 तार दिखते हैं उसमें से हमने 1 तार में बनाया है अब पीछे के साइड एक तार दिखेगा उसमें डालके हमने जोइन कर लिया है जोईन करने के बाद देखिए एक दो दो चेन ले ली इस चेन को हम काउंटर नहीं करेंगे और सेम इसी जगे हम दो बार डबल क्रोस्या बनाएंगे देखिए देखें दो बार बना ली इसके पास वाली चैन में भी हम दो बार डबल क्रोसे बनाएंगे तो बारा चैन में जब हम दो दो बार बनाएंगे तो हमारे पास 24 डबल क्रोसे हो जाएंगी ठीक है हर चैन के अंदर हम दो दो बार बनाएंगे तो जो हमने बैटल से बनाएते हैं तो एक तार में डाला था जब दो तार दिखते हैं आगे वाले तार में हमने बनाए थे तो इसलिए पीछे वाले तार में डालके हम दो दो बार डबल क्रोसिया बनाएंगे उसके बाद हमारे पास 24 डबल क्रोसिया हो जाएंगे आगे इस वाले तार में भी दो बार बनाएंगे हम एक बाप सी सी जग डाल के फिर से बनाएंगे दो हो गई ठीक है इसी तरीके से इस पूरी रोको हम कम्प्लीट करेंगे आखे दिखाते हैं इस तरीके से बनते जाएंगे हमारे पूरा बन गया है आप देखे हम जो इस टाड़ी में हमने दो चेन ली थी उसके बाद हमने एक डबल क्रोसे बनाया था उसके एक तार में हम डालके इसको जॉइन करेंगे देखे जॉइन करने के बाद आप देखे हम तीन चेन बनाएंग है तो उत के चैन के नदर दो हो गई है हमारे पिसे हमने एक बनाया है अब इसके अगली चैन में हम दो बनाएंगे तो टोटल पास डूबल को से हमारे पास हो जाएंगे moż Iím कंप कांट करके चार हो गई हमारे पस तीन चैन लेकर सेम इसी जगे हम इसको ज्य Noah करेंगे तो 5 हमारे पास double crochet हो गए फ़स्ट वाले पैटल में हमने 4-4 double crochet बनाएंगे थी सेकंड वाले में हमने 5-5 बनाएंगे पाले पिस्टेज बनाने के बाद तीन चेन लेके चेन को count कर लिया और सेम इसी जगे हमने एक और बना ली तो दो हो गए हमारे पास अब इस वाली चेन में हम एक बार बनाएंगे इसमें हमें एक बार बनानी है तो तीन हो जाएंगे हमारे पास अब इसके अगली वाली चेन में हम एक बार बनाएंगे तो है इस और पर चार हो गई हमारे पास तीन चेन लेके Same ा ज़गे में इसको Union करने है ठीक कोई तो फरंट वाले और लास्ट वाले में हमें दो-दो करना है बीक वाले में हमें एक बार बनाना ना है फिर उने सींगे बनाने के बाद से जोइन करना है और हम एक तार में डालना है ठीक है दो तार हैं तो हम एक तार में डालना है सिर्फ आगे वाले तार में जो पीछे वाले तार बच्चे का उसमें हमें आगे हम बताएंगे क्या करना है तो तीन चैन लेके से में इसी जगे हमें एक बार बनाएंगे तो दो हो इसी में जोइन करेंगे तो 5 हो गए ठीक है तो इसी तरीके से पूरी रोग को हम complete करेंगे फिर आगे आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है तो हम पूरा बनाने के बाद आपको दिखाएंगे तो देखिए हमने एक कि एक दो जबढ़िए ठीन चार पाँच छेसा आठ पहले हमारे पास च्रेजश पैटल से अब हमारे पास अठ हो गए है अब पीछे के साइड हम इसको यहाँ पर जोइन करेंगे इस तरीके से ठीक है अब दो चैन लेकर एक और यह दो दो चैन लेकर देखें दो चैन लेंगे पहले इसमें देखें जोइन करेंगे पीछे वाले तार में यहाँ पर हम दो चैन बनाएंगे तो एक और यह दो इस दो चैन को हम काउंट नहीं करेंगे अब इसमें देखिए दो बार हम डबल क्रो से बनाएंगे एक और ये दो दो डबल क्रो से बनाने के बाद अब इसके अगली चैन में हम एक बार बनाएंगे इसमें हम एक बार बनाएंगे देखिए इसमें एक बार बनाएंगे और इसमें हम दो बार बनाएंगे यहां पर हम दो बार बनाएंगे ठीक है एक और दो तो इस रो में हमें एक चैन में एक बार बनाएंगे और एक चैन में दो बार बनाएंगे एक के बार हमें फंदा बढ़ाना है इसमें एक बार बनाया इसमें द बार बनाएंगे इसी तरीके से पूरी रोह को हमें complete करना है देखिए हम 2 बार बनाएंगे एक और दो कि हमने यहाँ पर पूरी रोह कमप्लेट कर ली थी युच्छ में चाहिक बनाया था उसके फ़र्सट वाले तार में डेखे फ़र्स वाले तार में टालकर हम इसको जोइन करेंगे इसके बाद हम देखे तीन चेन लेंगे एक 2 और 3 तीन चेन लेके चैन को काउंट कर लिया सेम हम आई इसी जगे मैंने, यह तो यह बनाएंगे ऐक नुब उस्वार में Qi फिर यह बना डाएंगे तो चार देंगी मुझे टो यह तैन न दूम इसे जगे हम ज करें सेंगे तो 6 फिर 7 जान हो गही तो यह स्टाटिक में, इस पैसे db हम चेंजेंड करेंगे तेंड लेकर ऑभ इस सी जगे डालने बनाएंगे और चैन vibrations कर लोच से होगी इसके पास वाली हमएगे तो 3 हो जाएंगी पर इसके पास वाली चैनने बनाएंगे चार होजाएंगी देखी फिर फिर आप grad emoal in लेंगे 5 हो जाएंग knows तीन चेन लेके सेमी इसी जगे जॉइन कर लेंगे तो 6 हो जाएंगी ठीक है तो इस टार्डिंग में और लास्ट वाले में हमें 2-2 करना है और बीच में एक एक बार बनाना है तो इस रो को हमें ऐसी ही कंप्लीट करेंगे तो इस ट्राइडिंग में हमने देखि 4 करी थी फिस में 5 हो गई अब यहाँ पर मायबाद 6 बार हो गई है तो इसी तरीके से हमें पूरी रों कमप Require करनी है एक तार में डालके बनाना है इस टाइडिंग वाले और लास्ट वाले में हम 2 compare करेंगे बीच में हमें 12 क्रोसया से में पूरा कम्प्लीट किया है अब कम्प्लीट करने के वाद देखे अब हम क्या करेंगे तीन रो हमाई पैटल की तीन रो हमाई बन कहीं है अब हम क्या करेंगे इसको फिर से पीछे की तरफ जॉइन करेंगे जॉइन करने के बाद दो चैन लेके से मिसी जगे हम एक डबल क्रोस्या बनाएंगे यहां पर एक डबल क्रोस्या बनाया बापत इसी जगे डालके बनाएंगे दो हो जाएंगे हमारे पास अब देखिए अब दो के बाद हमें फंदा बढ़ाना है इस वाली चैन में हम एक बार बनाएंगे और इसके पास वाली चैन में भी हम एक बार बनाएंगे ठीक है दो चैन में हमने एक बार बना लिया अब तीसरी वाली चैन में हम फिर से दो बार बनाएंगे देखिए एक बापाई सीसी जेगर डालके बनाएंगे दो ठीक है तो दो चैन के बाद हमें तीसी चैन में फंदा बढ़ाना है हर तीसी चैन में हमें दो बार डबल क्रोसे बनाना है एक बना लिया इसके पास वाली चैन में बनाएंगे दो हो जाएंगे हैं मरे पास अब तीसी वाली चैन में हम दो बार बनाएंगे, देखिए, एक, बापस इसी जगर डालके बनाएंगे, और यहाँ पर दो हो जाएंगे, देखिए इस रो को हम ऐसे ही कम्प्लीट करेंगे, दो के बाद तीसी वाली चैन में हमें फंदा बढ़ाना है तो इस रो को हमें ऐसे ही complete करेंगे तो इस रो को बनाने के बाद देखिए जो petals वाली रो आएगी उसमें हमें क्या करना है इसको हमें ऐसी बनाएगे दो के बाद बंदा बढ़ाएगे जब वाली रो आएगी तो अभी हमने 6-6 double crochet बनाया था अब हम साथ साथ बनाएंगे ठीक है फर्स्ट वाली में तीन चैन लेना है फिर मुसी जग एक और बनाएंगे तो दू हो जाएंगी उसके बाद चार चैन में हमें एक एक बनाना है पांच मी चैन में फिर हम एक double crochet तीन चैन लेके जॉइन करेंगे इसमें हमने चार डबल क्रोशे बनाया था इसमें हमने पांच बनाया है ठीक है एक दो तीन और चार और पांच इसमें हमने छे बार बनाया देखिए एक दो तीन चार पांच छे ठीक है फास्ट वाली और लास्ट वाली में हमने दो दो बनाना है और बीच वाली में एक एक ब के बनार बीच के हम एक एक बार बनाना है तो इस रो को कंप्लेट करने के बाद एक पैल्ट और बना के फिर आगे दिखाते हैं एक पैटल्स और बना रहे हैं इसमें देखिए हम क्या करेंगे तीन के बाद फंदा बढ़ाएंगे देखिए एक डबल क्रोशे बना लिए एक चैन में दो बना लिए इसके बाद देखिए एक दो और ये दो बना लिए हमने और ये तीन तीन के बाद चौती बली चैन में हम फंदा बढ़ाएंगे उसके पीछे जो हम रो बना रहे हमें तीन के बाद फंदा बढ़ाना है हर चौती चैन में हम दो बार डबल क्रो से बनाएंगे ठीक है तो इस वाली रो में हमें इसी तरीके से फंदा बढ़ाना है जब इसके बाद सेमी वाली रो आईगी तो इसमें हम पांच के बाद फंदा स्वारी चार के बाद फंदा बढ़ाएंगे तो इसी तरीके से इस रो को हम complete करने के बाद आगे आपको दिखाएंगे तो चार petals होने के बाद पांच में petals में हम क्या करेंगे सबसे पहले तो हमने दो chain बनाने के बाद जो double crochet बनाई है उसमें फर्स्ट वाली जो धागा है उसमें डालके join कर लिया इसको तीन chain बना लिया अब chain को हमने count कर लिया तो एक double crochet हमारे पास हो गई है तेम इती जगे बना लिया दो हो गई है अब देखे चौत्य वारी पैटल्स में मारे पास 8 double crochet है ठीक है यह चौत्य वाला जो पैटल्स है चौत्ती रो है इसमें हमारे पास यहां पर एक दो तीन चार पाँच छे साथ साथ double crochet है तो अब हम 8 बनाएंगे तो एक chain में हमने दो बार बना लिया है इसके पास वाली chain में बनाएंगे तीन हो गई और यह चार पांच छे साथ और सेम इसी जगे हम तीन chain लेके इसको जोईन करेंगे तो 8 हमारे पास हो जाएंगी देखिए 8 double crochet हो गई ठीक है अब फिर इसके पास वाली chain जोईन करने के बाद तीन chain लेकर chain को फिर से हमने count कर लिया सेम इसी जगे फिर से बना लिए दो हो गई हमारे पास इसके पास वाली chain में बनाएंगे तीन हो जाएंगी और यह चार चार हो गई और इसके पास वाली chain में बनाएंगे पांच double crochet और यह छे और यह लास्ट वन साथ अब तीन चेन लेकर सेमी सी में जोईन करेंगे तो आठ डबल क्रोसे हो जेंगी इस रो को हमें ऐसे ही कम्पलीट करना है इसके अगली रो में हम आप दिखाएंगे क्या करना है है पूरी रो कम्पलीट कर लिय Richt फिर से हम पीछे वाले तार में फिर से फंदा बढ़ाएंगे तो सबसे पहले तो हमने एक चैन में दो बार डबल कुरू से बनाना है उसके बाद देखे हम यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चार के बाद फंदा बढ़ाएंगे पांच मी चैन में हमें दो बार बनाना है देखी एक और दो ठीक है हर पांच मी चैन में हमें दो बार डबल करो से बनाना है चार में एक एक बनाना है पांच मी चैन में हमें दो बार बनाना है तो इसी तरीके से स्रो को हम complete करेंगे और इसके बाद हम आगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है सिंपल है जब आप लोग बनाना है स्टार्ट करेंगे तो आपकी समझ आ जाएगा चार के बाद हमें पंदा बढ़ाना है ठीक है चार के बाद हम पांच मी चैन में दो बार बनाएंगे तो इसी तरीके से स्रोख को कंप्लीट कर लेंगे फिर आगे आपको दिखाते हैं तो पूरी रोह हमारी बन गई है यहाँ पर और इसको जोइन कर लेंगे फिर से हमें पेटल्स बनाने है तो अभी हमने आठ वार बनाए थे आठ डबल क्रोश्य बनाई थी इसके आगे जो हम पेटल्स बनाएंगे उसमें नो डबल क्रोश्य बनाएंगे थीक है इस तरीके से दिखे इसमें आठ है इसके अगली रोह में हमारी पास नो नो होंगे थीक है तो जैसे हमने यहाँ पर बना रखे है तो यहाँ पर देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे पेटल्स हमने बनाए है यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नो हमने दबल क्रोश्य बनाए है इसके बाद हमने देखी है यहाँ पर क्या-किया 5 के बाद फंदा बड़ाया है हर छटी चन में हमने फंदा बड़ाया है उसके बाद हमने धागा कट कर दिया है, देखिए, छटी चन में हमने दो दो डूबल क्रोशे बनाया है, तो इसी तरीके से दो पैटन आपको तयार करने हैं, उसके बाद हम आपको सिलाई लगाना बताएंगे, कैसे सिलाई लगाने हैं, हमने दो पैटन तयार कर लिए, अब ह हम यहां से 25 डबल कुरूशया छोड़ेंगे दिखिए काउंट करके आपको दिखा दें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननेश बीस इकेस बाइस देश चोविस पच्चिस पच्चिस मी चैन में हमें फि अब हम करेंगे हम उन को जोएन करेंगे यहां पर एक चैन करेंगे बनाएंगे पच्चिस जो ने चैन चोड़ी हैं समें एक बार सिंगल करोशे बनाना है त कि जिस सिंगल करों से बनाने के बाद हमें सेपटी पिन को खोलना है कोलने के बाद देखे क्या करेंगे सबसे पहले तो हम इसको खोलेंगे बोलने के बाद सेमी सीज़े के डाल कर और डबल करो से बना लिया अब देखे दोनों साइड के हमें एक एक चेन लेकर और सिंगल करो से बनाना है दोनों साइड में एक एक फंदा लेकर और इस तरीके से दोनों को पकड़ कर और दोनों में डाल कर हमें एक एक सिंगल करुसे यहां पर बनाना है देखें दोनों में साथ में डालेंगे और इसको इस तरीके से सिंगल क्रोशे बनाना है दूनों में साथ में डाल कर हमें एक-एक सिंगल क्रोशे बनाते हुए दूसरी जो हमने सेप्टी फिल लगाई है आप बहां तक लेकर आना है इस तरीके से बनाते जाना है और दूसरे सैट तक लेकर आएंगे इस तरीके से आ आगे आपको दिखा रहे हैं देखिए अब इसमें हम पीछे बाले में डाल कर यहां पर हमने जो 25 पहले तो इस तरीके से बना लिए आप जो 25 हमने चैन छोड़ी है इसमें देखिए यह की करते हुए हम लेकर आएंगे एक दो तीन चार पांच छे ताथ आठ तो हम तेरमी डबल कुल तेरमी चैन पर आ गए हैं अब यहां से हम चार चैन बनाएंगे तो आप चे चेन भी बना सकते हैं हमें चोटा सा बटन लगाना है इसलिए हमने चार चैन बनाएं है उसके बाद जितनी भी हमारे पास चैन बज़गी है सब में हमें एक एक बार चे decisively यहां तक लेकर आएंगे उनको कट करेंगी फिर आपको दिखार है दिखिए अब हमने डबल धागा डाल दिया है जागा डालने के बाद इस जगे हम उनको जोइन करेंगे यहां पर एक बटन लगा लिए बटन के लिए होल भी हमने बना लिया तो आप चाहिए तो चोटा लगा सकते हैं बड़ा बटन भी लगा सकते हैं अब देखे हमने यहां पर धागा डालना है इस जगे पर हम उनको जॉइन करेंगे अच्छे से अंदर से डालकर अच्छे से सिलाई लगा लेंगे ताकि यह मजबूत रहे इस तरीके से अच्छे से सिलाई लगाने के बाद यहां पर हम मूती डालेंगे तो हमारे पास मूती है इसको हम अच्छे से इसमें डालनेंगे और डालने के बाद आगे आपको दिखाते हैं देखे इस मूती हमने डाले अगर आपके पास मूती नहीं है तो आप सिंपल यहां से चैन एक गार दूसरे साइड में जोइं करलें हैं इसलिए थोड़ी फ़ों बना जालकर को हमारे स करनेकी से कैっち के सबसक्राइब उनको cut करेंगे अगर आपके पाथ इस टाइप के डोरी पड़ी है तो आप भो भी लगा सकते हैं बहुत अच्छी लगती है तो देखा कितना सरल था इतकी जगे आप कोई भी flower का यूज कर सकते हैं हमने अपने चैनल पे एक बड़ा सा सूरज मुकी का फूल बनाया था उस डिजाइन में भी आप पर्स बना सकते हैं तो आई होप आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें और मुझे फेस्बुक पर फॉलो जरू करें लिंक डिस्कॉप्शन बॉक्स में बाई